नमस्कार प्यारे दोस्तों, आपके अपने चैनल PCS Vani में आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। दोस्तों आज 18 जनवरी है, CTET के फर्स्ट शिफ्ट का पेपर सफलतापूर्वक संपन्न हो चुका है, उसका एनालिसिस लेकर के हम उपस्थित हैं। दोस्तों जैसा कि हम अपने हर वीडियो में बताते हैं, ठीक है, आपको क्या पढ़ना है, क्या चीज़ें ध्यान रखना है, ठीक है, वही प्रश्न देखिए बार बार पूछे जाते हैं। हमने जो भी वीडियो अपलोड किए हैं उन्हीं से प्रश्न पूछे गए हैं मोस्टली, ठीक है। तो आप हमारे वीडियो ज़रूर देखा करें और पूरा देखा करें, ठीक। कल का जो हमने एनालिसिस किया था उससे काफ़ी प्रश्न आज पूछे गए हैं, ठीक। दोस्तों जो आज के पेपर हुआ है उसमें संस्कृत टफ आई थी आज, ठीक है ना, और ईवीएस में बड़े बड़े, ठीक है ना, प्रश्न थे, यानी लेंदी थी ईवीएस ऐसे, और कुछ अलग से भी प्रश्न आए हैं जो हमेशा ट्रेंड रहा है उनसे अलग, ठीक है। तो आपको ईवीएस देखिए, ईवीएस में डेली कुछ ना कुछ अलग आता है, ठीक है, तो आप इसको बस ध्यान दीजिए, बाकी तो सब वही आता है। और जो सीडीपी थी आपकी बहुत ज़्यादा आसान थी। सीडीपी में अगर जो अच्छे से पढ़े हैं बच्चे तो वो तीस में तीस कर सकते हैं पूरा, ठीक। देखिए आहार श्रृंखला से प्रश्न पूछा गया था आपका ईवीएस में, ठीक। आहार श्रृंखला क्या है, ठीक, आपको बताते हैं। जो जीव होते हैं ना, ठीक है, ऊर्जा का प्रवाह होता है उनका, ठीक है। आहार श्रृंखला में जीवों की ऊर्जा का प्रवाह होता है, आपको दिखाते हैं कैसे। इसमें आप देख सकते हो जैसे ये सन है, ठीक है, और सन की सहायता से आपको पता है कि पेड़ पौधे अपना भोजन बनाते हैं, जो प्रकाश संश्लेषण की विधि होती है। तो देखिए ग्रास है, ठीक, ये प्रोड्यूस करता है, प्रोड्यूसर है, उत्पादक होता है ये दोस्तों, ठीक। इसके बाद आपका ये ग्रासोफर है, यानी टिड्डा जो होता है वो कंज्यूमर हो गया, ठीक, प्रथम उत्पादक। अब इसके बाद दोस्तों, इसके बाद फ्रॉग आएगा आपका, मेढक आएगा, इसको खाएगा, ठीक। और इसके बाद मेढक को आपका स्केन जो स्नेक होता है यानी सांप होता है वो खाएगा, और सांप को आपका, ठीक है ना, ये बाज खाएगा, ठीक। तो मतलब जो है, जो आपके ऊर्जा का प्रवाह होता है दोस्तों, जो आपका फूड चेन होती है, ऊर्जा का प्रवाह हमेशा याद रखिएगा, ठीक है, एक दिशी होता है, ठीक, एक दिशा में होता है, ठीक, ओके, इस चीज़ को याद रखना है। और जैसे ही देखिए, मतलब जो है प्रथम से लेकर के बाद लास्ट तक के जो ऊर्जा का मतलब स्तर होता है वो घटता जाता है, ठीक है ना, ये भी याद रखना है, ऊर्जा घटती जाती है, इसको भी याद रखना है, ये ऊर्जा का क्षय होती जाती है, ठीक है, इसको भी आपको याद रखना है, ओके। दोस्तों जो आपको प्रश्न पूछा जाता है मोस्टली यहाँ से पूछा जाता है, ठीक है, जो आपके पादप यानी पेड़ पौधे होते हैं, घास वृक्ष वगैरह, ठीक, ये प्रथम पोषण स्तर पे आते हैं, आपको इसको याद रखना है। प्राथमिक उत्पादक होते हैं, प्राथमिक उत्पादक यानी ये, ठीक है, खाना बनाते हैं इसलिए उन्हें उत्पादक कहा जाता है। फिर द्वितीय पोषण स्तर में दोस्तों आपके शाकाहारी आते हैं, जैसे जंतु प्लवक हो गए, टिड्डे, गाय, ये सब आते हैं ना जो शाकाहारी होते हैं, इन्हें प्राथमिक उपभोक्ता कहा जाता है, क्योंकि इन उपभोक्ता क्या होता है, जो भोजन ग्रहण करता है, ठीक है, ये, ये जो पेड़ पौधे से भोजन ग्रहण करते हैं इसलिए इन्हें उपभोक्ता कहा जाता है। उत्पादक जो भोजन बनाता है, ठीक है। इसके पश्चात दोस्तों आपको याद रखना है जो एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है, प्राथमिक उपभोक्ता हो गया, द्वितीय उपभोक्ता से प्रश्न पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में, तो द्वितीय उपभोक्ता तृतीय स्तर में आएंगे, ये याद रखना है। मांसाहारी होंगे, मछली, ठीक है, पक्षी, भेड़िया, ये सब हो जाएंगी, ठीक है। और जो आपका, ठीक है, फोर्थ स्तर होता है दोस्तों, लास्ट लास्ट होता है कह सकते हो, उच्च मांसाहारी होते हैं इसमें, ये आपका तृतीय उपभोक्ता होते हैं, ठीक है। इसमें दोस्तों आपके मनुष्य आते हैं और शेर आते हैं, ओके, इसको आपको याद रखना है। आगे बढ़, इसके बाद दोस्तों जो प्रश्न पूछा गया है आपका बाघ से पूछा गया है ईवीएस में, ये देखिए अक्सर प्रश्न पूछा जाता है, इसकी आवाज़ कहाँ तक सुनाई देती है गुर्राने की। दोस्तों तीन किलोमीटर तक इसकी आवाज़ जब बाघ गुर्राता है तो सुनाई देती है। इसके बारे में हमने एक पृथक वीडियो बनाया है, आप उसको देख सकते हो, फिर भी हम आपको बता देते हैं बाघ के बारे में डिटेल में। दोस्तों ये देखिए ईवीएस में हमने, ठीक है, वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया, फिर भी आपको हम बता देते हैं। देखिए इसमें हमने देखिए हाथी के बारे में बताया था, हाथी से फैक्ट पूछे जाते हैं बहुत सारे, आपको इसको याद कर लेना है। एक दिन में, ठीक है, सौ के जी से ज़्यादा पत्ते खा जाता है, बहुत कम आराम करता है, दो से चार घंटे तक ही सोता है, ठीक। और ये कीचड़ पानी में खेलना बहुत अच्छा लगता है। झुंड, जो झुंड में रहती है वो हाथनियाँ रहती हैं, उसके बच्चे रहते हैं, दस बारह साल के बच्चे रहते हैं उसके साथ। और दोस्तों चौदह से पंद्रह साल तक ही झुंड में रहते हैं बच्चे, और फिर जो है झुंड को छोड़ देते हैं। इससे प्रश्न बना है दोस्तों। और जो ती एक प्रश्न पूछा गया था कि जो तीन महीने का बच्चा होता है हाथी का, तो उसका वेट पूछा गया था, तो दो सौ के जी उसका वेट होता है, ऐसा प्रश्न पूछा गया दोस्तों। इनको आपको याद रखना है। हाँ देखिए बाघ से, ये देखिए बाघ के बारे में हमने वीडियो बना रखा है। बाघ अंधेरे में हमसे छः गुना बेहतर देख सकता है। बाघ का गुर्राना तीन किलोमीटर तक सुना जा सकता है। बाघ का, ठीक है, बाघ आवाज़ भी बदल सकता है, इसको आपको याद रखना है। राष्ट्रीय पशु है अपना, ठीक है। और देखिए आपको दिखाते हैं, हमने इसका नोट्स बना रखा है और वीडियो अपलोड भी कर रखा है। बाघ दोनों कान बाहर की आवाज़ इकट्ठा करने के लिए अलग-अलग दिशाओं में बहुत ज़्यादा घूम सकते हैं। बाघ की मुँह जो मूछें होती हैं हवा में हुए कंपन को भांप लेती हैं, उससे शिकार करने का रास्ता खोजने में मदद मिलती है उनको, ठीक है। और जो प्रश्न, हाँ, एक बाघ दूसरे बाघ की दुर्गंध को तुरंत पहचान लेता है। स्लॉथ से देखिए हमने इसको भी बना रखा है वीडियो, आप जा कर के देख सकते हो। ये देखिए पूरा है स्लॉथ, रैकून, ठीक है। और गैंडे से ये जो प्रश्न पूछे जाते हैं ईवीएस में, छिपकली हमने बना रखा है, आप इसको जाकर देख सकते हो, ठीक है।
और दोस्तों जो क्वेश्चन पूछा गया था ईवीएस में, नेपाल के बॉर्डर से प्रश्न पूछे गए थे कि शायद नेपाल की बॉर्डर को अटैच करने वाले राज्य पूछे गए थे। तो इसकी एक ट्रिक हम आपको बताते हैं, सुबू, ठीक है, याद रखिएगा सुबू ट्रिक है इसकी, बहुत बेहतरीन ट्रिक है, आपको कभी भूलेगी नहीं, इसको आपको याद रखना है। इसमें क्या होता है देखिए, ये जो आपका एस से है दोस्तों, ठीक है, सिक्किम हो जाएगा, क्या हो जाएगा, सिक्किम। और यू से दोस्तों आपका उत्तर प्रदेश हो जाएगा, और ये बी से बिहार हो जाएगा, और ये बी से बंगाल हो जाएगा, और यू से दोस्तों आपका उत्तराखंड हो जाएगा। ये जो राज्य हैं जो नेपाल से लगते हैं। और इसकी सारी ट्रिक्स जो हमारे पड़ोसी राज्य हैं दोस्तों, उनकी ट्रिक हमने अपलोड कर दिया है अपने चैनल पर, वीडियो एक, उसको आप देख सकते हो, ठीक है। ओके दोस्तों, दोस्तों इसके बाद जो प्रश्न पूछा गया था आपका सीडीपी से जो प्रश्न पूछे गए हैं, कोहलबर्ग से प्रश्न पूछे गए हैं, अच्छा लड़का अच्छी लड़की वाली जो इनकी कॉन्सेप्ट है ना, अवस्था है, उससे प्रश्न बना है दोस्तों। देखिए इन्होंने नैतिक विकास का सिद्धांत दिया था, ये सबको पता है, लगभग जो भी CTET देते होंगे इनके बारे में पता होगा, ठीक है। आपको याद क्या रखना है, इन्होंने जो भी चरण बताए थे उसके अंदर से देखिए प्रश्न पूछे जाते हैं। इन्होंने तीन चरण बताए थे नैतिक विकास के, तीन चरण। एक आपका पूर्व परंपरागत चरण या रूढ़िगत लौकिक, ठीक है ना, ये आप याद रखिए। इसमें इन्होंने दो अवस्थाएं बताई थी, जो आपकी दंड एवं आज्ञा की अवस्था एक बताई थी, आज्ञा, और जो दूसरी बताई थी साधन सापेक्ष बताया था, जैसे को तैसे वाला। इसमें बच्चा नैतिकता इसलिए करता है कि वो डर रहता है उसको। और जो इन्होंने परंपरागत अवस्था बताई थी, ठीक है दोस्तों, इस पे दो अवस्थाएं बताई थी। परंपरागत स्तर में दोस्तों नैतिकता के दो अवस्थाएं बताई थी। पहला इन्होंने बताया था अच्छा लड़का अच्छी लड़की बनने की उन्मुखता। तो दोस्तों आपको बता दें जो पहला स्तर होता है इनका, तो उसमें इन्होंने बताया था कि दूसरों को देख जैसा दूसरा करता है, ठीक है ना, उसके मानक के हिसाब से वो नैतिकता करता है पहले स्तर में। और जो इनका दूसरा स्तर होता है दोस्तों, ये समाज, समाज के मानक के स्तर पर करता है। समाज जैसे का जो मानक होता है उसी के अनुसार जो है वो नैतिकता करता है। अच्छा लड़का अच्छा लड़की कानून है भी आपका, एक मिनट रुको, हाँ, जो आपकी परंपरागत स्तर है दोस्तों, ठीक है, इस पर आपका पहला है अच्छा लड़का और बुरा लड़-, सॉरी, अच्छा लड़का अच्छी लड़की वाला। और इसके बाद जो है जो दूसरा है, दूसरी अवस्था है वो आपकी कानून वाली अवस्था है, यानी कानून में जो नियम बनाए हैं उस नियम को फॉलो करना है, ठीक है। तो ये हो गया। और जो लास्ट वाली इनकी अवस्था दोस्तों, उत्तर परंपरागत अवस्था, ठीक है ना, तो इस पर क्या होता है, इस पर दोस्तों ये स्वयं से निर्णय लेता है, यानी सारी चीज़ें जान चुका है, यानी सही गलत का निर्णय ले इसमें ले सकता है। और जो पहला स्तर होता है पूर्व परंपरागत में दोस्तों, वो उसको नैतिकता शून्य होती है उस स्तर पर, ठीक है, यानी उसको जो है आ, सही गलत का, ठीक है, ज्ञान नहीं है, यानी नैतिकता उचित अनुचित का उस समय ज्ञान बच्चे को नहीं होता, क्योंकि अवस्था है वो आपकी चार वर्ष से दस वर्ष तक पहली है, दूसरी अवस्था है आपकी दस ले से लेकर के तेरह वर्ष तक, और जो लास्ट वाली अवस्था है तेरह से ऊपर, ठीक है, इसको आपको याद रखना है। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो आपका ये दोस्तों परंपरागत स्तर से जो क्वेश्चन पूछा गया था, अच्छा लड़का अच्छी लड़की की बनने की उन्मुखता, ठीक, यानी माँ बाप जो मम्मी पापा होते हैं बच्चे पर गर्व करें, इसलिए वो अच्छे मार्क्स लाते हैं, अच्छा बनने की कोशिश करते हैं। जीन पियाजे से प्रश्न पूछा गया था, संज्ञानात्मक विकास का जो सिद्धांत उन्होंने दिया था उसमें आत्मसातकरण जो, ठीक है, एक उनका टर्म है, एक कंसेप्ट है इसी के अंदर कि पूर्व ज्ञान में जब नए ज्ञान को जोड़ लेते हैं तो उसे आत्मसातकरण कहते हैं। जो अनुकूलन होता है दोस्तों आपको बताते हैं, जो अनुकूलन होता है, अनुकूलन, अनुकूलन का मतलब क्या होता है कि अपने आप को वातावरण के अनुसार ढाल लेना। इसमें ही दो टर्म होते हैं, यानी ये इसकी दो, ठीक है, उपक्रियाएं होती हैं। एक होता है आत्मसातकरण और दूसरा होता है समायोजन। समायोजन तो आत्मसातकरण में क्या होता है दोस्तों, इस समय जो बालक होता है वो पूर्व ज्ञान को, ठीक है, नए ज्ञान के साथ जोड़ता है। सपोज that कि उसने कौवा को देखा, ठीक है ना, कौवे के बाद जो है उसने दूसरे दिन कबूतर को देखा, तो कबूतर को कौवा ही समझेगा, ठीक है, क्योंकि उसको उस, ये सिर्फ पता है कि कौवे के दो पैर होते हैं और एक चोंच होती है, इसलिए इसमें भी सेम इसी तरह है। तो पूर्व ज्ञान जितना था उसको नए ज्ञान के साथ जोड़ लिया और उसको ही समझने लगा। लेकिन समायोजन में क्या होता है, पूर्व ज्ञान में परिवर्तन करके, ठीक है, नए ज्ञान के साथ समायोजन कर, मतलब जो है संतुलन बैठा लेता है, ठीक है, तो वो हो जाता है आपका समायोजन। मतलब कि जैसे कौवे को देखा, बाद में कौवा बोलता है तो उसको ये पता चल जाता है कि कौवा नहीं है। जो कबूतर को जब बोलते हुए देखता है दोस्तों तो ये जान जाता है कि ये कौवा नहीं है। कौवे को भी बोलते हुए देखता है, कौवे कौ कौ बोल बोलता है, ठीक है, कौ कौ, कबूतर गुटुर गु बोलता है, तो वो समझ समझ जाता है, इनमें परिवर्तन कर लेता है, परिवर्तन कर लेता है, पूर्व ज्ञान में परिवर्तन करके नए ज्ञान के साथ जोड़ लेता है, ठीक है ना, यानी संतुलित कर लेता है। तो ये हो गया आपका समायोजन। इस इस चीज़ को आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, ठीक, इनकी चार अवस्थाएं थी, इनसे भी बहुत प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आप उनको भी याद रखिएगा। और यही दोस्तों जो आपका आत्मसातकरण और ये समायोजन है दोस्तों, इसी से आपकी स्कीमा बनती है, यानी जो हमारे हमारे दिमाग में चीज़ें स्टोर है पहले से, ठीक है, उसके अनुसार जब हम एक धारणा बना लेते हैं तो वो स्कीमा होती है, स्कीमा से भी प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। इन दोनों स्कीमा के अंदर ये आत्मसातकरण, समायोजन समाहित होता है, इसको आपको याद रखना है, एक डायरेक्ट एग्जाम में प्रश्न पूछा गया इससे।
और हाँ, वाइगोत्स्की से डेली प्रश्न पूछा जाता है। सामाजिक सांस्कृतिक विकास का सिद्धांत दिया था इन्होंने, इसी के अंतर्गत इन्होंने जेडपीडी का सिद्धांत दिया था, समीपस्थ विकास का क्षेत्र, ठीक है, स्कैफोल्डिंग का भी सिद्धांत दिया था, इसी के अंतर्गत मतलब सहारा दे करके बच्चों को शिखर तक पहुंचाया जाता है, ठीक। तो ये चीज़ें इन्होंने बताई थी। इन्होंने जो ये सिद्धांत दिया था दोस्तों, इस पे समाज को प्रमुख माना था, ठीक। समाज और संस्कृति के अंतर्क्रिया से बच्चा सीखता है और भाषा को इन्होंने प्रमुख माना था। भाषा के कुछ टूल्स बताए थे, जैसे कि देखिए इन्होंने संस्कृति के कुछ टूल बताए थे, ये जो एग्जाम में अक्सर अक्सर पूछा जाता है, यानी कल्चरल टूल जिन्हें कहा जाता है दोस्तों। तो उसमें आपका भाषा हो गई और जो मैप हो जाता है और आपका कैलकुलेटर हो जाता है। ये जो आपके कल्चरल टूल्स हैं, इसको आपको याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। भाषा अर्जन से देखिए डेली प्रश्न पूछा जा रहा है, इससे भी मतलब जैसे कि कोई बच्चा है अपने स्थान से दूसरे स्थान जाता है तो वहाँ की भाषा वो ग्रहण कर लेता है, अर्जित कर लेता है, ठीक है। स्कीमिंग से प्रश्न बनता है, सरसरी निगाह से पढ़ना, ठीक। एक स्कैनिंग होता है, जैसे हम अखबार पढ़ रहे हैं डिटेल के साथ तो स्कैन कर रहे हैं उसको, तो वो स्कैनिंग हो गया। और एक स्कीमिंग होता है कि मतलब जैसे कि हम कुछ ढूंढ रहे हैं सरसरी निगाह से पढ़ के, तो वो हो गया स्कीमिंग, ठीक है। इससे प्रश्न बनता है। न्यून कोण से प्रश्न पूछा गया था। न्यून कोण आपको पता ही है, नब्बे अंश से जो कम कोण होता है न्यून कोण होता है, ठीक। और समकोण से प्रश्न बनता है, तो समकोण से प्रश्न, समकोण आपका नाइन्टी अंश के कोण को समकोण कहा जाता है। कभी-कभी ये पूछ लेता है कि ए, दो, ए, एक समकोण और दो बटे तीन या मतलब जो है तीन समकोण में कितनी डिग्रियां बनेगी, तो आपको इसमें तीन का गुणा कर देना है, वो डिग्रियां निकल आएंगी दो सौ नौ त्रिक सत्ताईस, ठीक है, तो दो सौ सत्ताईस डिग्रियां हो जाएंगी इसमें, ठीक है। इस तरह से प्रश्न बनते, तो इनको आपको याद रखना है। हाँ, प्रश्न गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत से प्रश्न पूछा गया था, इन्होंने बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया था, आपको पता ही है, बहुत प्रश्न पूछा जाता है, हमने इसका अलग से वीडियो अपलोड कर रखा है, ठीक है ना। और ए डी एच डी से प्रश्न पूछा गया था, ये जो आपकी एक तरह का विकार होता है बच्चों में, ठीक, जो हाइपर एक्टिव हो जाता है बच्चा, ठीक। और इंटरपर्सनल से प्रश्न पूछा गया है कि जैसे कि इसमें कुछ स्किल्स होती है एक तरह की दोस्तों इसमें, ठीक है ना, बच्चा समाज के साथ इंटरेक्ट करता है बढ़िया से, एक स्किल्स है ये, ठीक। कर डिसकैलकुलिया से प्रश्न पूछा गया, कल भी पूछा गया था, आज भी पूछा गया था। गणित विकार एक तरह का, ठीक है, बच्चों में हो जाता है ये। और पर्यावरण से देखिए हिंदी में प्रश्न पूछे गए हैं, पर्यावरण बोल रहे हैं, पर्यायवाची से प्रश्न पूछे गए हैं, संज्ञा से प्रश्न पूछे गए हैं, और प्रत्यय से डेली प्रश्न पूछा जा रहा है, एक प्रत्यय मोस्टली प्रश्न पूछा जा रहा है, जैसे इतिहास ऐतिहासिक, ठीक है, इस तरह एक प्रत्यय उसमें लगा हुआ है ऐतिहासिक में।
अनुवांशिकता से हेयरिडिटी प्रश्न पूछे गए, जेंडर गैप, जेंडर विभेदता डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं, इससे आप याद रखिए। ये तो नॉर्मल प्रश्न है, सबने कर लिया होगा। हाँ, ये प्रश्न पूछा गया था, एक मिनट बताते हैं आपको। हाँ, कि उल्लू को रात में दिखता है, आपको पता है। हाँ, ये ऐसे कौन से जानवर हैं और जो रात में देख सकते हैं, ऐसा कुछ प्रश्न पूछा था। और ये अक्सर प्रश्न पूछा जाता है कि रात में जानवरों को कौन सा कलर दिखता है, तो उनको सिर्फ काला, ठीक है, और सफ़ेद दिखता है रात में, ठीक। काला एवं सफ़ेद दिखता है जानवरों को। क्यों दिखता है? क्योंकि हमारे जो सेल्स होती हैं, ठीक है, आपको बताते हैं, हमारे आँख में दो तरह की सेल्स पाई जाती हैं, एक कोन सेल पाई जाती हैं, ठीक है, आपको इसको याद रखना है। हाँ दोस्तों, देखिए हमने क्या बताया, एक होता है आपका कोन सेल, एक होता है रॉड सेल। रॉड जो शंकु सेल इन्हें कहा जाता है, स्लौका सेल कहा जाता है, रॉड को स्लौका या शंकु सेल। तो ये मतलब लाइट के लिए, ठीक है, अब जो आँख होती है उसमें लाइट के लिए जिम्मेदार होती हैं सेलें, ठीक है, लाइट को प्रदर्शित करती हैं। जो कोन सेल होती है दोस्तों, ये आँख में रंगों के लिए होती है, ठीक है ना, जो रंगों को पहचानने के लिए, यानी इसी सेल से पता चलता है कि हम कैसे रंग दे, हमें मतलब रंगों का पहचान मिलती है, यानी लाल, हला, हरा, पीला, नीला, ये सब रंग इसी सेल से पता चलते हैं, ठीक, इसको आपको याद रखना है। और जो आपकी रॉड सेल होती है दोस्तों, तो ये आपकी सिर्फ जो है रात में, ठीक है, एक्टिव होती है ज़्यादातर, जैसे कि अंधेरे में एक्टिव होती है, और ये सिर्फ काला, ठीक है, और सफ़ेद ही रंग बताती है। और कोन सेल आपके रंगीन जो जितने भी रंगीन कलर होते हैं, यानी टोटल जो कलर्स होते हैं, जैसे लाल, पीला, नीला, ये सब कोन सेल बताती है। कलर्स कौन सेल बताती है आपकी कोन, और जो कलर नहीं बताती है, जो रात में एक्टिव होती है, मोस्टली ये जानवरों पे पाई जाती है रॉड सेल, ठीक है ना, ये रात में इसी सेल जानवरों में ज़्यादा पाई जाती है, जानवरों में दोस्तों, तो इसीलिए रात में एक्टिव हो जाते हैं, वो सिर्फ जो है काला और सफ़ेद ही देख पाते हैं। और लाइट में एक्टिव होती है आपकी कोन सेल, इसे हमारे कलर्स को बताती है, ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखनी है, ओके। इसी वजह से जानवर जो है रात में सिर्फ जो काला एवं सफ़ेद ही देख पाते हैं, ठीक है। और हाँ, एक क्वेश्चन पूछा गया था आपका, देखिए ये बहुत प्रश्न पूछा जाता है, कीट भक्षी पौधों से प्रश्न पूछा जाता है, घटपर्णी जो कीट, कीट है ना, घटपर्णी, ये इसमें क्या होता है कि कीटों को ये जो है पकड़ लेते हैं और उसको मतलब जो है खा लेते हैं, एक टाइप से मतलब मांस, ये मतलब जो है कि मांस, मांस भक्षी पौधे होते हैं एक तरह के। फ्लाई ट्रैप होता है ये जो कीट भक्षी पौधा, इसको भी आपको याद रखना है दोस्तों। नेपेथीन इन्हें कहा जाता है, नेपेंथीस, नेफेंथीस भी इसे नहीं कहा जाता है। ये ज़्यादातर असम, ठीक है, यानी पूर्वोत्तर साइड में ये पौधे ज़्यादा पाए जाते हैं। इसको आपको याद रखना है दोस्तों, ठीक है। हाँ, इसके बाद जो आपका डायरेक्शन देखिए डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं, आपको याद रखना है इनको। यानी देखिए एनालिसिस का मतलब ये है कि आप देखिए आपको क्या पढ़ के जाना है, डेली देखिए उसी तरह के प्रश्न आ रहे हैं, आप घबराइए नहीं, ठीक है। ऊष्मा क्षेत्र से प्रश्न बने हैं, वनों से प्रश्न बने हैं, गोलकुंडा के किले से प्रश्न बना है, ठीक है। जो आपका बहमनी वंश था, ठीक है, उस समय आपके बहमनी वंश में कुतुब शाही राजा होते थे, ठीक है, कुली कुतुब, ठीक है ना, कुली कुतुब करके एक राजा थे जिन्होंने गोलकुंडा के किले का निर्माण करवाया था, ठीक। लेकिन इसके पहले दोस्तों काकतीय वंश, ठीक है ना, काकतीय वही तेरहवीं शताब्दी के आसपास, काकतीय तेरहवीं शताब्दी के आसपास काकतीय वंश ने गोलकुंडा के किले का निर्माण करवाया था, ठीक है। ग्रेनाइट पर्वत पर यह बना है, आपको पता होगा दोस्तों, ये लगभग 120 मीटर ग्रेनाइट पर्वत पर बना था। काकतीय वंश ने इसका निर्माण करवाया था। बाद में, ठीक है, कुली कुतुब ने इसका संशोधन करवाया था, यानी मतलब जो इस किले को पूरी तरह से बनवाया था, ठीक है। इसको आपको याद रखना है, कुतुब शाही राजा ने। ओके, इससे प्रश्न शायद बना है, आपको ध्यान देना है इसका। ये एक बार ऐसे और प्रश्न पूछा है, गोलकुंडे से अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं। तमिलनाडु की राजधानी पूछी गई थी, आपको याद होगी, ठीक है। ट्रेन से प्रश्न बने हैं, खरीफ की फसल से देखिए प्रश्न बने हैं, ठीक। खरीफ की फसल कौन सी है, इससे प्रश्न पूछा गया है। हम आपको ट्रिक के माध्यम से बताते हैं कैसे याद करना आपको। खरीफ की फसल में आप देखो, आपको याद रखना है कि यह फसल जून जुलाई में बोई जाती है और नवंबर दिसंबर में काट ली जाती है। इसकी ट्रिक जो आपको याद रखनी है, अक्सर एग्जाम में प्रश्न इससे पूछा जाता है, ठीक है। महर के गधे ने, ठीक है, महर या आपको महर, ठीक है, महर के गधे ने दिल से बाजा बजाया, याद रहेगी आपको शायद। महर के गधे ने, ठीक है, दिल से बाजा बजाया, ठीक। अब देखिए एम से हो गया आपका महर, एम से हो गया आपका मक्का, हर से हो गया अरहर, ठीक है, ग से हो गया गन्ना, और गधे, ठीक है, धे से हो गया आपका धान, ओके, और दिल से हो गया आपका, दिल से हो गया तिलहन, ठीक है, तिलहन तिलहन आप याद रखिएगा। बा से हो गया बाजरा, अज्जा से हो गया ज्वार, ये आपको याद रखना है। और रबी की फसल पूछ जाए तो उसको भी बता दें दोस्तों, जो रबी की फसल है ये भी आती है एग्जाम में, आप इसको भी याद रखिएगा। ये अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है, ठीक, और मार्च, ठीक, अप्रैल में इसे काट लिया जाता है। अब इसकी ट्रिक क्या है आपको बताते हैं। आज सच में आज सच में राई में गेम खेला, ठीक है, आज सच में राई में गेम खेला, याद रखिएगा। और देखिए आपको बताते हैं, आ से हो गया आलू, जा से हो गया जौ, सा से हो गया सरसों, चा से हो गया चना, राई तो राई होती ही है, ठीक है। और गे गेम, गे से हो गया गेहूँ, मा से हो गया मटर, ये आपको याद रखना है दोस्तों, ओके। इसके बाद जो प्रश्न पूछे गए हैं, माचिस के डिब्बे का क्षेत्रफल, यानी क्षेत्रफल से प्रश्न बने हैं, ठीक है, यानी जो आयत का क्षेत्रफल था उससे प्रश्न बने हैं, आपको याद रखना है। जो आयत होता है दोस्तों आपको पता होगा, इसके सामने सामने की भुजाएं जो है बराबर होती हैं, ये सामने सामने की और ये सामने सामने की, ठीक है। लंबाई गुणे चौड़ाई इसका क्षेत्रफल होता है। जो वर्ग होता है दोस्तों इसके चारों भुजाएं बराबर होती हैं, इसका क्षेत्रफल होता है भुजा गुणे भुजा, आपको इनको याद रखना है। परिमाप होता है, जो आयत का परिमाप होता है टू इंटू लंबाई, ठीक है, प्लस चौड़ाई, याद रखिएगा। टू, एक बार फिर से बता देते हैं हम आपको, अक्सर एग्जाम्पल टू, ठीक है, एल प्लस बी, लंबाई प्लस चौड़ाई, ये आयत का परिमाप है। जो वर्ग का परिमाप है दोस्तों उसको आपको याद रखना है फोर गुणे भुजा, ठीक है, ये आपको याद रखना है फोर गुणे भुजा। इसे देखिए अक्सर प्रश्न पूछे, क्षेत्रफलों से आपको प्रश्न याद रखने हैं, हमेशा मैथ में पढ़ के जाइए क्षेत्रफलों से। सीरीज से प्रश्न बन रहा है, डेली बन रहा है सीरीज से आप, और पैटर्न से वही चीज एक ही चीज़ है। संख्या पद्धति से प्रश्न बन रहा है, गुणनखंड, एलसीएम, एचसीएफ से प्रश्न, रुपयों से प्रश्न बनता है, इनको आपको याद रखना है। जितने भी देखिए आपके जैसे कि आयत, वर्ग और जो आपके सम चतुर्भुज होते हैं, यानी जितने भी उनको आपको याद रखना है, उनके क्षेत्रफल याद रखना है, यानी मेन मेन जानकारी याद रखनी है, ज़्यादा टफ नहीं पूछा जाता है। तो ये प्रश्न थे दोस्तों जो आज के एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। Thanks for watching this video. अगर हमारा चैनल अच्छा लगता है आपको, अगर आपके लिए उपयोगी है तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ओके।